नमस्कार दोस्तों, एक बार चैनल पे फिर से स्वागत है आपका। और आज के वीडियो में आपको बताऊंगा आप घर पे कुकर में आसानी से vegpulao कैसे बना सकते हैं। अगर आप इस तरह से vegpulao बनाओगे तो जल्दी बनने के साथ साथ में काफ़ी स्वादिष्ट भी बनते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कुछ सब्जियाँ लिए हैं, बीन्स लिए हैं, उनको भी काट लिया है। और यहाँ पे मटर हैं, फ्रेश मटर यूज़ कर रहा हूँ मैं, इनको भी छील के रख लिया है। और थोड़ा सा हरी मिर्च काटी है मैंने और थोड़ा सा हर, हरा धनिया काट लिया है। और ये फूल गोभी है, इसको इस तरह से काट लिया है क्यूब्स में। और ये गाजर है, इसको इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। और यहाँ पे मैं आलू भी यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ की प्याज है जिनको इस तरह से काट लिया है मैंने लंबा लंबा। तो सब्जियों को जो अच्छे से धो लें और धो के फिर कटिंग करें। और यहाँ पे लगभग मैंने 200 ग्राम चावल जो है, सफ़ेद चावल, बासमती चावल लिए हैं छोटे वाले, जिनको सोक करके रख दिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं एक कुकर ले रहा हूँ और कुकर में मैं यहाँ पे सरसों का तेल डाल रहा हूँ। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल या देसी घी में भी बना सकते हैं। तो जो प्याज काट के रखे हुए थे सबसे पहले उनको डाल देंगे और इनको एक बार हल्के से चला के और तेल में भुनने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे जो प्याज है उनको डार्क ब्राउन कलर होने तक हमें भूनना है। तो बीच बीच में आप इसको चलाते भी रहें ताकि प्याज पे इवन कलर आए। तो यहाँ पे देखिए हमारे प्याज जो है लगभग भुन गई हैं। तो इस तरह का कलर आपको ले लेना है प्याज पे और इनको इस कंडीशन पे निकाल लेना है, क्योंकि बाकी की जो कुकिंग प्रोसेस है वो प्याज को बाहर निकालने के बाद भी थोड़ी बहुत कुकिंग प्रोसेस चलती है तो उसमें पक जाएंगी। अगर आप इनको बिल्कुल यहीं पे पूरा पका दोगे तो बाहर निकालने के बाद में ये और पक जाएंगे और कड़वी हो जाएंगी। तो यहाँ पे कुछ प्याज मैंने यहीं पे इसी में छोड़ दिए हैं और जो आलू काट के रखे थे वो इसमें डाल दिए हैं। और आलू को डालने के बाद में एक बार इनको चला के और तेल के साथ में हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो इसी स्टेज तक जब हमारे आलू पक जाएं तो हमने गाजर डाल देनी है और गाजर को भी अच्छे से पका लेना है तेल के साथ में हल्के से चलाते हुए हल्के हल्के गाजर को भी अच्छे से पका लेना है। जब हमारी गाजर भी इसी स्टेज तक पक जाए तो उसके बाद में हमने यहाँ पे फूल गोभी जो काट के रखी हुई है उसको डाल देना है। और फूल गोभी के साथ में ही मैं यहाँ पे हरी मिर्च चॉप बारीक चॉप करके रखी हुई थी उसको भी डाल रहा हूँ। तो इनको भी एक बार तेल में चलाते हुए अच्छे से तेल के साथ में फ्राई कर लेना है। और यहीं पे मैं जो बीन काट के रखे हुए थे उनको भी एक साथ डाल रहा हूँ, क्योंकि बीन्स और जो फूल गोभी है वो दोनों एक साथ लगभग पक जाते हैं, दोनों में पानी की मात्रा काफ़ी होती है तो इनको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दोनों एक साथ ही पक जाते हैं। तो मैं यहाँ पे एक साथ ही डाल रहा हूँ इनको और इनको लगातार इस तरह से बीच बीच में चलाते रहना है, वरना सब्ज़ी जो है नीचे चिपकना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे मसाले की बात कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक कटोरी दही लिया है जिसको अच्छे से फेंट लिया है और उसमें लगभग आधा चम्मच मैं यहाँ पे हल्दी डाल रहा हूँ और आधा चम्मच यहाँ पे पिसी हुई लाल मिर्च डाल रहा हूँ। और पिसी हुई लाल मिर्च डालने के बाद में लगभग आधे से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल रहा हूँ। नमक आप चाहे तो बाद में भी डाल सकते हैं।
और यहाँ पे लगभग मैं दो चम्मच धनिया पाउडर का यूज़ कर रहा हूँ। इन सबको अच्छे से फेंट लेंगे और फेंट के दही में मिला लेंगे। तो सब्जियाँ जो है हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो मटर यहाँ पे लास्ट में जो निकाल के रखे हुए थे तो फ्रेश मटर भी मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ और इनको भी चला के एक बार तेल के साथ में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से सारी सब्जियों को चला चला के अच्छी तरह से भून लेना है तेल के साथ में। और सब्जियाँ जब हमारी लास्ट स्टेज पे भून जाएँ तो उसके बाद में दही और मसालों का जो पेस्ट बना के रखा हुआ था वो डाल दें और गैस की फ्लेम जो है वो यहाँ पे लो रखेंगे, क्योंकि हाई फ्लेम करने के बाद में दही जो है फट जाता है और लगातार इसको चलाते रहेंगे इस तरह से ताकि दही फटे नहीं। और दही में जब तक एक उबाल नहीं आ जाता तब तक हम इसको इसी तरह से चलाते रहेंगे और एक उबाल आने के बाद में हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे दही ने अपना फैट और साथ में ये जो मसालों ने तेल है जो रिलीज़ कर दिया है। तो यहाँ पे अभी हमने जो चावल सोख करके रखे हुए थे उनको इस तरह से डाल देंगे ऊपर। और चावल डालने के बाद में हम इसको चलाएंगे नहीं, ऐसे ही छोड़ देंगे। और पानी की मात्रा जितने चावल लिए हैं उतने ही पानी डाल देंगे, क्योंकि यहाँ पे दही है, दही ने भी अपना पानी रिलीज़ किया हुआ है तो वो पानी भी कुकिंग प्रोसेस में काम आएगा। तो ज़्यादा पानी हम डालेंगे नहीं, जितने चावल हैं उतना ही पानी हम डालेंगे। तो यहाँ पे चावल जो है सारे मैंने डाल दिए। तो इस तरह से इनको इसी तरह छोड़ देंगे, इनको चलाना नहीं है। तो लास्ट में जो प्याज फ्राई करके रखे हुए थे वो भी हम इसमें डाल देंगे। और यहीं पे प्याज के साथ में मैं कटा हुआ धनिया के पत्ते डाल रहा हूँ। आपसे आपके पास में अगर पुदीना अवेलेबल हो तो आप पुदीना भी डालें, एक अच्छी सी खुशबू आती है पुदीना डालने से। तो यहाँ पे ये सब डालने के बाद में इसको ढक्कन लगा देना है कुकर को और तीन सीटी आने तक पकाना है। पहली सीटी हम तेज़ आंच पे लगाएंगे, उसके बाद में दो सीटी मीडियम फ्लेम पे लगाएंगे। तो इस तरह से हमारे vegpulao बन के तैयार हुए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।